आज अंबाला के बिजली विभाग के सुप्रेटेंडिंग एंजुनियर ने अलग लग विभागों पर बकाया बिजली बिल की जानकारी देते हुए बताया के अंबाला में नगर निगम पर स्ट्रेट लाइटों का 6 करोड 30 लाग, इरिगेशन ड्रेंज विभाग पर 1 करोड 55 लाग, पंचायत विभाग पर लगभग 28 लाग, पब्लिक वार्टर वर्कर्स पर 19 करोड 67 लाग, लगु सचिवाले परीसर पर 4 करोड से अधिक, हुड़ा विभाग पर 2.5 करोड बिजली के बिल बकाया है, उन्होंने बताया कि इसके लिए विभागों को समय समय पर नोटीस भी दिये जाते हैं, वहीं विभागों पर बकाया बिजली के बिलों को लेकर, हमने अलग लग अधिकारियों से संपरक करने का प्रयास किया, तो अधिका आने वाले विभिन ब्लाक्स में कितना बिल बकाया है, इसकी उन्हें जानकारी नहीं है, अजार टीवी नियूस के लिए अंबाला से कैमरामेन अभिशेक सूध के साथ हरजीत संग की रिपोर्ट, एक नो इसका दो जार बीस को पाट कर इसका चेक काट कर विजली हुआ कर इसके तीन कल तीन नौ में इसको जमा करवा दिया, जितनी माट जो आप बता रहे कितनी बताई आपने माट, 28 लाग रपे इसकी कारेलिया का पैंडिक नहीं है, अगर होगा तो किसी कारेलिया का उस करता है, आज के समय में हमारे हमवाला सरक्र में 19 करोड रुपया पब्लिक हेल्थ इंजिनिंग डिपार्टमेंट पर बगाया है, और 6.3 करोड रुपया अपना स्ट्रीट लाइट पर बगाया है, एक पॉइंट पच्पन जो है, वो M.I.D.C. पर बगाया है, वो 25 पर अठ 20 लाइट हो गाया है, और मिनी सेक्टरी और D.C. ओफिस जितना है, उसके 4.18 करोड रुपया है, हम लोगों समय समय में पर इनको नोटिस भी जारी करते हैं, और फंट जाने पर इसको चुकाते भी रहते हैं, अभी यह कितने ताइम के पेंडिक हैं? यह अभी आज तक ही है पिछले हर साल में अपडेट होती रहती है, यह आज तक की इस साल में मार्च के बासे अब तक की अमौंट है, आज तक की टोटल अमौंट पेंडिक है अगर नोटिस के बावजीत भी नहीं भड़ा जाता तो हम लोग दुबारा फिर इन से टेक अप करते हैं, इनको प्रेसर पूंट करते हैं कि गौर्मेंट से फंट लेके इसको प्राय जाए और ऐसे स्थिति ना नीज दिये जाए कि सरकारी विभाग टेकनेशन को काटना पड़े